नमस्कार, मैं dr Roma Gupta। Infertility के केस में पीरियड ज़्यादा आने का क्या सिग्निफिकेंस है? ऋतु काल छोटा है और ऋतु व्यतीत काल में जो पित्त का काल है उसमें पित्त ज़्यादा बन रहा है। पित्त दोष जो है वो अग्नि और जल महाभूत प्रधान है, उसमें अग्नि तत्व ज़्यादा होता है। कुछ केसेस में हम देखते हैं कि पीरियड की ड्यूरेशन कम होती है, यानी वो 25-28 दिन से भी कम होता है, 5 डेज से ज़्यादा चला जाता है और 4 पीरियड से ज़्यादा लेने पड़ते हैं। दैट मीन्स यहाँ आपका जो ऋतु काल है वो उसमें कफ कम बन रहा है और ऋतु व्यतीत काल में जो पित्त बन रहा है वो ज़्यादा बन रहा है। आर्तव की अति प्रवृत्ति के लिए कहा गया है कि आर्तव अंग मर्दव अति प्रवृत्ति योनि वेदना चा। अति प्रवृत्ति यानी कि वो ज़्यादा निकल रहा है, ज़्यादा कम निकल रहा है जब जल और पृथ्वी तत्व कम हो गए हैं और अग्नि वायु आकाश महाभूत ज़्यादा हो गया है। किसी भी बीज को पनपने के लिए जल और पृथ्वी चाहिए, यानी मिट्टी चाहिए, पानी चाहिए। एक प्रॉपर बैलेंस में उसे सूर्य की किरणें और oxygen यानी हवा भी चाहिए। लेकिन अगर वहाँ सूर्य की किरणें बहुत ज़्यादा हैं तो किसी भी बीज को भी सुखा देंगी और होने वाले पौधे जो जर्मिनेट कर रहा है उसे भी सुखा देंगी। सेम इसके इन केसेस में होता है कि ओवम टाइमली रिलीज हुआ, स्पर्म भी आया, उन दोनों ने मिलके एम्ब्रियो फॉर्मेशन भी किया, बट उसके इसके आगे उसकी ग्रोथ नहीं हो पाती है, टेम्परेचर वहाँ का ज़्यादा रहता है तो वो आगे डेवलप नहीं कर पाता है और आपको पता भी नहीं चलता, आपका miscarriage हो जाता है, उस हैवी ब्लड फ्लो में आपकी pregnancy भी निकल जाती है। इसलिए अगर आपको गर्भधारणा करनी है तो अपने हैवी पीरियड का पहले ट्रीटमेंट कराइए, दोषों को बैलेंस कीजिए, क्योंकि जिन लड़कियों को ज़्यादा पीरियड आते हैं उनको उनको pregnancy के बाद भी bleeding होती रहती है। क्यों होता है ज़्यादा bleeding? मोस्टली केसेस में है खट्टी चीज़ें बहुत ज़्यादा खाना, सॉल्ट बहुत ज़्यादा खाना, अजीनोमोटो जैसे चाइनीज़ प्रोडक्ट ज़्यादा खाना, सॉस वगैरह खाना और धूप में काम करना, ये पित्त दोष के बढ़ने का कारण बनता है। अपने इम्बैलेंस को कीजिए। इसके लिए मैं medicine के तौर पे मैं शतावरी, अश्वगंधा, ब्राह्मी, शंखपुष्पी, फलघृत, इनका यूज़ पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग करती हूँ। पहले उन पीरियड ठीक करती हूँ, उनकी गर्भधारणा खुद ही हो जाती है। इस सीरीज़ में बने रहिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and follow me on the Instagram. Thank you for watching this.